बिग बॉल्स सेरा में इस बाग घर से 6 लोग नॉमिनेटिड हुए हैं नॉमिनेटिड सदस्य के नाम विशार, मदुरिमा, शेफाली बग्गा, शेफाली जरिवाला, माहिरा शर्मा और रश्मी दिसाई हैं विकिंग वार एपिसोड टलीकास्ट होने में अभी कुछ ही वक्त बागी है ऐसे में शोड से जुड़ी बहुती बड़ी जांकारी सामने आई है खबरों की माने तो शेफाली बग्गा की करीबी शोड से बेगहर हो चुकी हैं बेगहर होने की खबर खकुला साब बिक बॉस से जुड़ी अंदर की जांकारी देने वाले तक खबरी ने ट्वीट में लिखा है इस ट्वीट के मताबिक शेफाली बग्गा शोड से बाहर हो चुकी है लेकिन अभी तर बिक बॉस की तरफ से इसकी कोई भी अनास पे नहीं की गई है और नहीं E24 की टीम की तरफ से हम आपको ये ओफिशली बता रहे हैं शेफाली बग्गा शोड में सबसे दार शेफाली के साथ बात करती है शेफाली के घर से बेगर होते ही शेफाली को भड़ा जटका लगेगा शेफाली शोड में शेफाली को अक्सर समझाती हुई नजर आती है यहां तकी वे यह भी कहती दिखाई देती हैं कि बग्गा ने घर में दोबारा बतो वाइल कार एंट्री की थी वाइल कार में शेफाली के साथ और हां खान और मदुरमा तुली भी नज़र आये थे शिफाली भगाने जब घहर में पहली बार एंट्री ली थी तो जबर दस खेला था अलाकि दोबारा वाल कार एंट्री लेते ही उनका खेल थोड़ा कमजो नजर आया शो में दोबारा पकड़ बनाने और दर्श को कध्यान अपनी और खीशनी के लिए शेफाली ने देडा बरतन बजा कर घरवालों को परिशान किया था शेफाली के ऐसा करते ही घरवाले परिशान हो गएते और उन्होंने शेफाली को बाल्थरूम में बन कर दिया था विकास गुपता ने थोड़ी देर बाद शेफाली को समझाया और फिर उन्हें बादरूम से निकाल कर शांती से सोने को कहा था सबी घरवालों को लगा कि शेफाली अब कुछ भी नहीं करेंगी सुबह होते ही शेफाली ने फिर से घरवालों को उठाना शुरू कर दिया था इससे दर आनुंकी मधुरिमा तुली से भी भैस हो चुकी थी भैस इतनी बढ़ गई थी कि मधुरिमा ने उन्हें धक्का तक दे दिया था पानी भी फैक दिया था अगर आपको हमारी ये स्चोरी पसंद आई हो तो हमें कमेंन सेक्शन में जरूर बताएं